Corona के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए सरकार तथा प्रशासन के निर्देशानुसार nagpur महानगर पालिका ने तीन सेंटर्स में अठारह से लेकर चौवालीस आयु के लोगों के लिए वैक्सीनेशन सेंटर शुरू किया है, जिसका लाभ शहर के नागरिक ले रहे हैं।
केंद्र सरकार के दिशा निर्देशों के अनुसार एक मई महाराष्ट्र दिन से अठारह वर्ष से चौवालीस वर्ष के सभी लोगों के लिए टीकाकरण प्रक्रिया की शुरुआत nagpur शहर में हुई। nagpur महानगर पालिका द्वारा प्राथमिक तौर पर लसीकरण के लिए तीन केंद्र की शुरुआत की गई। मनपा द्वारा सौ लसीकरण केंद्रों की शुरुआत की जाने वाली थी, लेकिन वैक्सीन की कमी के बीच तीन ही केंद्रों की शुरुआत की गई। ऐसी जानकारी मनपा कर्मचारियों ने दी।
आज से तीन हॉस्पिटल में ये प्रोग्राम स्टार्ट किया है nagpur कॉरपोरेशन ने। एक्चुअली ये पूरे nagpur शहर के सौ वैक्सीनेशन सेंटर पे चालू होना था, पर स्टॉक ना होने के कारण हमने महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने और सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो डिक्लेयर किया था कि एक मई से हम ये स्टार्ट करेंगे, स्टॉक ना होने के कारण तीन मई चालू किया। आइसोलेशन हॉस्पिटल में हमारे पास दो हज़ार लोगों ने दो हज़ार वैक्सीन मतलब दो सौ वाइल्स हमको मिली है, दो हज़ार लोगों को होगा। आज दोपहर में दो बजे हमने वो उसका प्रोग्राम का उद्घाटन किया। ये रोज की दो ढाई सौ तीन सौ ऐसे लोगों की वैक्सीनेशन होगा और ये सात दिन तक ये वैक्सीनेशन चलेगा। पर मुझे विश्वास है nagpur कॉरपोरेशन पे, महाराष्ट्र सरकार के और केंद्र सरकार पे कि बहुत सारे बड़े पैमाने पर वैक्सीन nagpur में आएगी और सारे सेंटर्स पे ये वैक्सीनेशन अठारह से चौवालीस तक चलेगा।
nagpur शहर के सौ सेंटर्स पे शुरू करने का प्रयास महानगर पालिका का था, तैयारी थी, लेकिन वैक्सीनेशन नहीं होने की वजह से तीन सेंटर में एक सिंबॉलिक रूप से शुरू किया है और इसमें जैसी जैसी वैक्सीन आएगी उस प्रकार से हमारे सभी डॉक्टर्स लोग, सभी कर्मचारी और सभी स्टाफ जो है वो पूरी पूरा प्रयास कर रहा है। एक दिन में दो सौ तीन सौ जो भी हो सके उसका पूरा प्रयास महानगर पालिका के तरफ से सभी कर्मचारी कर रहे हैं, डॉक्टर्स लोग कर रहे हैं। और ये बहुत अभिनंदनीय कार्य है कि ये कोविड को समाप्त करने के लिए सभी कर्मचारी, हमारे डॉक्टर्स, पुलिसकर्मी, सभी प्रकार के सफाई कर्मी, सभी लोग इस कोविड के इसमें सभी साथ दे रहे हैं और वैक्सीनेशन के साथ सब डटकर खड़े हैं।
बता दें कि nagpur महानगर पालिका के माध्यम से मनपा के इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, आइसोलेशन हॉस्पिटल इमामवाड़ा और पांचपावली मैटरनरी हॉस्पिटल में शनिवार दोपहर दो बजे से अठारह से चौवालीस वर्ष के लोगों के लिए लसीकरण शुरू किया गया। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ दिशा हटवार, B C N news, Nagpur.